नमस्कार, VKBNews की खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप मेरे साथ देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास और चुनिंदा खबरें। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले देश में लगातार बढ़ रहे हैं। महाराष्ट्र में इनकी संख्या सबसे ज्यादा है। आठ नए मामलों के मिलने से लोगों में दहशत है। इधर भाजपा को विधान परिषद की छह सीटों में से चार सीटों पर मिली जीत से भाजपा उत्साहित है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने अब विधानसभा अध्यक्ष पद का चुनाव गुप्त मतदान के जरिए कराने की चुनौती दी है। इसी बीच एटीएम मशीन से स्कीमर लगाकर लोगों के डेबिट और क्रेडिट कार्ड की जानकारी चुराकर उन्हें लाखों का चुनाव लगाने के मामले में मुंबई पुलिस की अपराध शाखा ने बल्गेरिया के एक 45 वर्षीय नागरिक को गिरफ्तार किया है। तो पार्टी के बाद फिल्मी सितारों के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद मुंबई के महापौर किशोरी पेडनेकर ने कहा कि कोरोना संक्रमण के बीच इस तरह की लापरवाही ठीक नहीं है, दोषियों पर कार्रवाई होगी। वहीं पुणे में ट्रैफिक पुलिस की वसूली अभियान पर प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि यह तानाशाही है, जुल्म हो रहा है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
दुनिया में एक बार फिर से कोरोना संक्रमण फैलने लगा है। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले अब भी भारत में भी बढ़ने लगे हैं। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा आठ नए मामले सामने आए हैं। नए मामलों के साथ भारत में ओमिक्रॉन केसेस की संख्या बढ़कर इकसठ हो गई है। पिछली बार कोविड संक्रमण के मामलों में महाराष्ट्र सबसे टॉप पर था। अब नए वेरिएंट के साथ भी सर्वाधिक ओमिक्रॉन मरीजों वाला राज्य महाराष्ट्र ही हो गया है। देश के इकसठ ओमिक्रॉन केसेस में अकेले महाराष्ट्र में 28 मामले हैं। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन से आठ और मरीज संक्रमित मिले हैं। इनमें से सात मुंबई के हैं और एक मरीज वसई विरार का है। राज्य में अब तक ओमिक्रॉन से संक्रमित कुल 28 मरीज सामने आ चुके हैं। इनमें से नौ को नेगेटिव आरटीपीसीआर टेस्ट के बाद छुट्टी दे दी गई है। पुणे स्थित राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान द्वारा आज दी गई रिपोर्ट के अनुसार राज्य में आठ और मरीज ओमिक्रॉन से संक्रमित पाए गए हैं। इनमें से सात मरीज मुंबई के हैं और एक मरीज वसई विरार का है। उसमें कहा गया है कि इन आठ लोगों में से सात को कोविड नाइन्टीन रोधी टीका लग चुका है और उनके स्लैब के नमूने दिसंबर के पहले हफ्ते में जांच के लिए ले लिए गए हैं। विभाग ने बताया कि सभी संक्रमित 24 से इकतालीस आयु वर्ग के हैं।
भाजपा को विधान परिषद की छह में से चार सीटों पर मिली जीत से उत्साहित भाजपा के अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि मैं सरकार को विधानसभा अध्यक्ष पद का चुनाव गुप्त मतदान के जरिए कराने की चुनौती देता हूं। पाटिल ने कहा कि विधानसभा अध्यक्ष पद का चुनाव गुप्त मतदान पद्धति से कराने का प्रावधान है, लेकिन सरकार नियमों में बदलाव करके खुले मतदान का तरीका अपनाने वाली है। सरकार में हिम्मत है तो नियमों को बदले बगैर गुप्त मतदान के जरिए चुनाव कराए, फिर महाविकास आघाड़ी को पता चल जाएगा कि विधानसभा अध्यक्ष किस दल का चुना जाएगा। भाजपा नेता पाटिल ने कहा कि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले और राज्य के पशुपालन मंत्री सुनील केदार के बीच का आपसी संघर्ष विधान परिषद की नागपुर सीट के चुनाव में सामने आ गया। फिर भी भाजपा उम्मीदवार चंद्रशेखर बावनकुले ने महाविकास आघाड़ी के 40 से अधिक वोटों में सेंध लगाई है। नागपुर सीट पर भाजपा का वोट एकजुट था। अकोला, बुल्ढाना, वाशिम सीट पर भाजपा उम्मीदवार वसंत खंडेलवाल की जीत बेमिसाल है। शिवसेना के स्थानीय निकायों के जनप्रतिनिधियों को समझ में आ चुका है कि बगैर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के देश का विकास नहीं होगा। वे लोग केवल अपनी सदन की सदस्यता रद्द होने के डर से पार्टी में बने हुए हैं। एटीएम मशीन में स्कीमर लगाकर लोगों के डेबिट और क्रेडिट कार्ड की जानकारी चुराकर उन्हें लाखों का चूना लगाने के मामले में मुंबई पुलिस की अपराध शाखा ने बुल्गारिया के एक 45 वर्षीय नागरिक को गिरफ्तार किया है। आरोपी महानगर के अंधेरी इलाके में स्थित एक तीन सितारा होटल में अक्टूबर महीने से रह रहा था। गिरफ्तार आरोपी का नाम फरगिर डानकोर है। उसके पास से दूसरों के क्लोन किए गए चार कार्ड के साथ मोबाइल और लैपटॉप बरामद किए गए हैं। अब तक की जांच में आरोपी के खिलाफ गोरेगांव और मुलुंड इलाके में स्थित एटीएम में स्कीमर लगाकर ठगी करने के सबूत मिले हैं। करीब 50 लोगों के साथ इस तरह की ठगी हुई थी। जांच में खुलासा हुआ कि इन लोगों ने पिछले कुछ दिनों में इलाके के एक ही एटीएम का इस्तेमाल किया था। अपराध शाखा ने भी मामले की समानांतर जांच शुरू कर दी है और आरोपी तक पहुंच गई। छानबीन में खुलासा हुआ कि आरोपी एटीएम में स्कीमर मशीनें और सीसीटीवी कैमरे लगा देते थे, जिससे वहां कार्ड का इस्तेमाल करने वालों की सारी जानकारी और पासवर्ड उन्हें मिल जाती थी। इसके बाद वे नकली कार्ड बनाकर लोगों के खाते से पैसे निकाल लेते थे। आरोपी का एक साथी पुलिस को सूचना मिलने से पहले ही देश छोड़कर भाग चुका है। आरोपी अपने साथी के साथ 2018 से लगातार भारत में आकर इस तरह की वारदातों को अंजाम दे रहा था। कुछ महीनों की ठगी के बाद आरोपी वापस लौट जाते थे। पार्टी के बाद फिल्मी सितारों के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद मुंबई की महापौर किशोरी पेडनेकर ने कहा कि कोरोना संक्रमण के बीच इस तरह की लापरवाही ठीक नहीं है। हमने जहां पार्टी हुई थी उस ग्रैंड हयात होटल से संपर्क किया है। इसमें शामिल होने वाले सभी लोगों की पहचान की जा रही है। पेडनेकर ने कहा कि नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। करीना कपूर खान, अमृता अरोरा के बाद फिल्म निर्देशक करण जौहर की पार्टी में शामिल हुई सीमा खान और महीप कपूर भी कोविड पॉजिटिव पाई गई है।
पार्टी में शामिल हुए कुछ और सितारों की जांच रिपोर्ट आनी अभी बाकी है। वहीं मंगलवार को करीना, अमृता और करण के घर बीएमसी अधिकारी और कर्मचारी पहुंचे। करीना सदगुरु शरण नाम की जिस इमारत में रहती है उसे पूरी तरह सील कर उसके सामने बैनर लगा दिया गया है। करण जौहर, अमृता, महीप और सीमा जिन इमारतों में रहते हैं उन्हें भी सील कर दिया गया है। पार्टी में शामिल हुई करिश्मा कपूर, मलाइका अरोरा, आलिया भट्ट आदि की भी कोरोना संक्रमण के लिए जांच की गई है। फिलहाल उनकी रिपोर्ट आनी बाकी है। कोरोना संक्रमित पाई गई करीना, अमृता समेत सभी लोग फिलहाल घर में ही क्वारंटाइन हैं। पुणे में जगह जगह पर ट्रैफिक पुलिस गाड़ी रोककर जुर्माना वसूल करते दिख रही है। तमाम शिकायतों के बाद भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि ये तानाशाही है, जुल्म हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी इसका विरोध कर रही है। इसका विरोध करने के लिए भारतीय जनता पार्टी सड़क पर उतरेगी। हेलमेट का इस्तेमाल जीवन रक्षा की दृष्टि से आवश्यक है, लेकिन इतना जुर्माना सही नहीं। प्रबोधन करें, समझाकर इसका रास्ता निकाला जा सकता है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा फाइन लेने से तो ये इंसान के जीवन से भी ज्यादा भयंकर हो जाएगा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से मिलकर कहेंगे कि इतने बड़े पैमाने पर दंड वसूलना अन्याय है। पाटिल ने कहा कि ट्रैफिक नियमों को तोड़ने के बाद दंडात्मक कार्रवाई की जाती है। पिछले तीन वर्षों से सीसीटीवी द्वारा प्रमुख रूप से कार्रवाई की जा रही है। नियम तोड़ने वालों के घर या मोबाइल पर इसकी जानकारी दी जाती है। जुर्माना न भरने पर यातायात विभाग की ओर से नाकाबंदी की जा रही है। उसके बाद वाहनों की जांच कर जुर्माना वसूल किया जाता है। इस दंडात्मक कार्रवाई से पुणे के निवासी परेशान हो गए हैं। यातायात पुलिस किसी की भी सुनती नहीं है। बहस का मतलब जुर्माने में और इजाफा। ये तो आम लोगों के जीवन से खेलना है। रक्षा कर रहे हैं या मौत के मुंह में धकेल रहे हैं।
मुंबई में जबरन वसूली के लगभग 23 मामलों का वांछित आरोपी सुरेश पुजारी आखिरकार पुलिस के हत्थे चढ़ा है। उसे फिलीपींस से गिरफ्तार कर भारत लाने में पुलिस सफल रही। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जनवरी के हफ्ते में कुवैत की यात्रा पर जाने की संभावना है। इससे पहले साल 2015 में पीएम ने अन्य सभी 5 गल्फ देशों का दौरा किया था, मगर उस वक्त पीएम कुवैत नहीं जा सके थे। उधर राजधानी दिल्ली से सटे यूपी के गाजीपुर बॉर्डर के पास दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर पिछले एक साल से अधिक समय से डेरा डाले आंदोलनकारी किसान आज धरना स्थल को पूरी तरह खाली करके घर लौट रहे हैं। वहीं दिल्ली के सांसद व भोजपुरी अभिनेता गायक मनोज तिवारी ने गीत के माध्यम से विपक्षियों को गिद्ध बताया है। हिंदू एकता महाकुंभ में शामिल होने आए भाजपा के सांसद सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पर भी तंज कसा और कहा कि वह आने वाली हार को देखकर बौखला गए हैं। इसके अलावा उत्तराखंड में पांचवें धाम के रूप में बनने वाले सैन्य धाम के मुख्य द्वार का नाम सीडीएस स्वर्गीय जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई और कर्नाटक में जबरन वसूली के कई मामलों में वांछित गैंगस्टर सुरेश पुजारी को फिलीपींस से गिरफ्तार कर दिल्ली लाया गया है, जहां की उससे आईबी की टीम पहले पूछताछ करेगी। इसके बाद उसे मुंबई पुलिस के हवाले किया जाएगा। पुजारी मुंबई के पास ठाणे, कल्याण, उल्हासनगर और डोंबिवली में ही जबरन वसूली के मामले में वांछित है। मुंबई पुलिस के अनुसार उसके खिलाफ कुल मिलाकर जबरन वसूली के 23 मामले दर्ज किए गए हैं। अलग अलग स्थानों पर अपने अंदाज में सुरेश पुजारी ने इन सभी घटनाओं को अंजाम दिया था। सुरेश पुजारी रवि पुजारी का खासम खास बताया जाता है। दो साल पहले उसके सेनेगल से लाया गया और 15 अक्टूबर को उसकी गिरफ्तारी फिलीपींस में इंटरपोल ने की थी। पुजारी के खिलाफ उगाही के कई मामले दर्ज थे। खुफिया विभाग को जानकारी मिली थी कि सुरेश पुजारी के पास आठ अलग अलग नामों से पासपोर्ट थे, जिससे वह दुनिया भर के पुलिस को चकमा देने में कामयाब रहता था। मुंबई और ठाणे पुलिस ने 2017 और 2018 में रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया था। एक अधिकारी ने कहा कि अपराध में अपने करियर की शुरुआत में उसने अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन और रवि पुजारी के साथ काम किया और बाद में अपना खुद का गिरोह बना लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनवरी के पहले हफ्ते में कुवैत की यात्रा पर जा सकते हैं। इससे पहले साल 2015 में पीएम ने अन्य सभी पांच गल्फ देशों का दौरा किया था, मगर उस वक्त पीएम कुवैत नहीं जा सके थे। खास बात यह है कि पिछले 40 सालों में देश के किसी प्रधानमंत्री की यह पहली कुवैत यात्रा होगी। कुवैत जाने की पीएम मोदी की योजना पश्चिम एशिया के देशों से संबंधों को मजबूत करना और रणनीतिक साझेदारी को नए मुकाम पर ले जाने का एक रणनीतिक हिस्सा है। तेल के क्षेत्र में कुवैत एक संपन्न देश है और भारत में तेल सप्लाई का एक अहम स्रोत भी है। इस यात्रा के दौरान पीएम मोदी कुवैती निवेशकों को भारत आने का न्योता दे सकते हैं और इसके अलावा कुवैत से रक्षा सहयोग बढ़ाने की भी कोशिश रहेगी। करीब एक मिलियन भारतीय कुवैत में हैं। इस यात्रा के दौरान दोनों देशों के द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने की कोशिश होगी। भारत के कुवैत से प्रगाढ़ संबंध है। जिस समय भारत कोरोना की दूसरी लहर से जूझ रहा था, उस समय कुवैत ने बड़ी संख्या में ऑक्सीजन सिलेंडर भारत की सहायता की थी। इतना ही नहीं, कुवैत के सपोर्ट के लिए धन्यवाद कहने के लिए पीएम मोदी द्वारा कुवैती अमीर शेख नवाफ अल अहमद को लिखी चिट्ठी खुद विदेश मंत्री एस जयशंकर लेकर पहुंचे थे। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से सटे यूपी के गाजीपुर बॉर्डर के पास दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर पिछले एक साल से अधिक समय से डेरा डाले आंदोलनकारी किसान आज धरना स्थल को पूरी तरह खाली करके घर लौट रहे हैं। इस दौरान प्रदर्शनकारी किसान खुशी में झूमते नजर आ रहे हैं। ये किसान केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ गाजीपुर सहित सिंघू और टिकरी बॉर्डर पर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। हालांकि केंद्र द्वारा इन कानूनों को वापस लिए जाने के बाद किसान संगठनों ने अपना आंदोलन भी खत्म करने का ऐलान किया और लगभग सारे किसान अपने घरों को लौट गए। सिंधु बॉर्डर पर लगे लगभग सारे बैरिकेड्स मंगलवार को हटा दिए गए थे। वहीं टिकरी बॉर्डर पर भी सड़क को साफ कर इसे वाहनों की आवाजाही के लिए पूरी तरह खोल दिया गया है, लेकिन गाजीपुर बॉर्डर पर कुछ किसान एकत्र थे। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने कहा कि मैं उन सभी को धन्यवाद देना चाहता हूं जिन्होंने इस आंदोलन में हमारा साथ दिया। हमारे लिए लंगर चलाने वाले और जरूरी सामान लाने वाले गांव वालों का भी आभार व्यक्त करता हूं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि तीन कृषि कानूनों की वापसी के बाद केंद्र के साथ हमारी बातचीत चल रही है। हमारा आंदोलन स्थगित हुआ है, खत्म नहीं। दिल्ली के सांसद व भोजपुरी अभिनेता गायक मनोज तिवारी ने गिद्ध खड़े सर पर बस मौत मनाएंगे, हमको फुसलाएंगे फिर बांट कर खाएंगे गीत के माध्यम से विपक्षियों को गिद्ध बताया है। हिंदू एकता महाकुंभ में शामिल होने आए सांसद ने सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पर भी तंज कसा है और कहा कि वह आने वाली हार को देखकर बौखला गए हैं या उन्होंने मंच से हिंदुत्व राष्ट्रवाद और पीएम मोदी की तारीफ में गीत भी गाए। भोजपुरी गायक एवं सांसद मनोज तिवारी ने कहा कि कश्मीरी पंडित को नोच कर खाया गिद्ध वही लोग हैं। उन्होंने देश में भयानक रूप से धार्मिक विद्वेष के आधार पर यातनाएं देते रहे लोगों को गिद्ध बताया। यह भी कहा कि जिन्होंने अनुच्छेद 370 को 5 साल के लिए लागू किया था और 70 साल खींच ले गए, गिद्ध वही है जो चुनाव के समय शांतिपूर्वक आते हैं और बाद में गुंडागर्दी करते हैं, गिद्ध वही है। अखिलेश यादव के बयान पर तंज कसते हुए कहा अखिलेश यादव के बयान पर तंज कसते हुए कहा कि उन्हें शास्त्र नहीं पता है। पीएम नरेंद्र मोदी पर ऐसा बयान देना उनकी बौखलाहट को दर्शाता है। अब महाकाल खुद उनकी खोज खबर लेंगे। अखिलेश अपने आने वाली हार को देखकर अंदर से हिल गए हैं, इसलिए मैंने गाया है, जो शिव को सजाएंगे हम उनको सजाएंगे, यूपी में फिर से भगवा लहराएंगे। उत्तराखंड में पांचवें धाम के रूप में बनने वाले सैन्य धाम का शिलान्यास रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह करेंगे। इस सैन्य धाम के मुख्य द्वार का नाम सीडीएस स्वर्गीय जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखने का निर्णय लिया गया है। सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी ने बताया कि सैन्यधाम के लिए प्रदेश के 1734 शहीद सैनिकों के आंगन से कलश में मिट्टी लाई गई है। इसके लिए 15 नवंबर को गढ़वाल मंडल के सबाड़ गांव और कुमाऊं मंडल के मुनाकोट गांव से शहीद सम्मान यात्रा शुरू की गई थी। बुधवार को इस यात्रा का समापन सैन्यधाम में होगा। शहीदों के आंगन से लाई गई मिट्टी को एक बड़े कलश में रखा जाएगा। इसके बाद इसे सैन्यधाम में बनने वाली अमर जवान ज्योति की नींव में रखा जाएगा।
सैनिक कल्याण मंत्री ने बताया कि लगभग 50 बीघा भूमि पर सैन्यधाम को तिरसठ करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा। इसके प्रांगण में बाबा जसवंत सिंह और बाबा हरभजन सिंह का मंदिर भी बनाया जाएगा। इस दोनों वीर सैनिकों को सेना में भी पूजा जाता है। उन्होंने कहा कि दो वर्ष के भीतर सैन्यधाम के निर्णय का लक्ष्य रखा गया है। सैन्यधाम में द्वितीय विश्व युद्ध से लेकर अब तक प्रदेश के जितने भी सैनिक शहीद हुए हैं, सबके चित्र लगाए जाएंगे और उनके बारे में जानकारी दी जाएगी। सैन्यधाम के निर्माण को लेकर आ रही अड़चन दूर हो गई है।
दुनिया के कुल 77 देशों में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने दस्तक दे दी है। खबर है कि ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इसी बीच फाइजर कंपनी ने दावा किया कि उसकी प्रयोगात्मक कोविड रोधी गोली कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के खिलाफ भी प्रभावी साबित हुई है। तो चीन में उइगर मुस्लिमों के खिलाफ हो रहे अत्याचार को रोकने के लिए अमेरिका ने बड़ा कदम उठाया है। यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने अनुमोदित जबरन श्रम रोकथाम अधिनियम को मंजूरी देने वाला बिल पारित कर दिया है। उधर दुनिया के सबसे बड़े रईस इलॉन मस्क की इलेक्ट्रिक कार कंपनी टेस्ला में एक के बाद एक लगातार यौन उत्पीड़न की शिकायतें सामने आ रही है। इसके अलावा चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच आज अहम मीटिंग होने वाली है। दोनों नेताओं के बीच यह एक साल में दूसरी बैठक है। दोनों नेता वर्चुअल मीटिंग कर रहे हैं। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। मंगलवार को ही कोरोना जांच में इसकी पुष्टि हुई है। वह सिडनी के एक स्कूल में आयोजित ग्रेजुएशन सेरेमनी में शामिल हुए थे। इस सेरेमनी में करीब हजार लोग पहुंचे थे। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से बताया गया कि पीएम मॉरिसन ने कोरोना की पुष्टि एक संक्रमित के संपर्क में आने के बाद की है। कोविड 19 संक्रमित पाए जाने के बाद प्रधानमंत्री के दो आरटीपीसीआर टेस्ट निगेटिव आ चुके हैं। ऐसे में चिकित्सकों ने कहा है कि उन्हें आइसोलेशन में रहने की जरूरत नहीं है। इसके बावजूद स्कॉट मॉरिसन पूरी सतर्कता बरत रहे हैं। छह दिन बाद उनका फिर से टेस्ट किया जाएगा। इसी बीच स्कॉट मॉरिसन ने देश में धीमी गति से चल रहे टीकाकरण अभियान के कारण लोगों से माफी मांगी है। उन्होंने कहा कि मुझे साफ तौर पर खेद है कि साल के शुरुआत में हमने जिस आंकड़े तक पहुंचने की उम्मीद की थी उस तक नहीं पहुंच पाए हैं। मैं टीकाकरण अभियान की जिम्मेदारी लेता हूं, साथ ही जो चुनौती हमारे सामने है उसकी जिम्मेदारी भी लेता हूं। ऑस्ट्रेलिया में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के कारण लाखों लोगों को एक बार फिर अपने घरों में रहने को मजबूर होना पड़ा है। लोगों में वैक्सीन की कम सप्लाई को लेकर गुस्सा है, उनमें डर बना हुआ है।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण दुनिया भर के वैज्ञानिकों की टेंशन बढ़ गई है। इसके खिलाफ वैक्सीन की सुरक्षा को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। ऐसे में एंटी कोविड दावा बनाने वाली फाइजर कंपनी का यह दावा एक अच्छी खबर माना जा सकता है। दवा निर्माता कंपनी फाइजर ने दावा किया कि उसकी प्रयोगात्मक कोविड रोधी गोली कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के खिलाफ भी प्रभावी साबित हुई है। कंपनी ने कहा कि 2250 लोगों पर किए गए शोध के पूर्ण निष्कर्ष में इस बात की पुष्टि हुई है कि उसकी कोविड रोधी गोली वायरस के खिलाफ प्रभावी है। कंपनी ने कहा कि कोविड 19 के शुरुआती लक्षणों के बाद उच्च जोखिम वाले वयस्कों को दी गई दवा से संयुक्त रूप से अस्पताल में भर्ती होने और मौत के मामलों में करीब उनबे फीसदी कमी दर्ज की गई। फाइजर ने यह भी कहा कि प्रयोगशाला में अलग से किए गए परीक्षण में पाया गया कि यह गोली वायरस के ओमिक्रॉन स्वरूप के खिलाफ भी कारगर है, जैसा कि कई विशेषज्ञों ने पूर्वानुमान जताया था। फाइजर ने मानव निर्मित उस प्रमुख प्रोटीन के खिलाफ इस दवा का परीक्षण किया, जिसकी मदद से ओमिक्रॉन खुद को मजबूत करता है। चीन में उइगर मुस्लिमों के खिलाफ हो रहे अत्याचार को रोकने के लिए अमेरिका ने बड़ा कदम उठाया है। यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने अनुमोदित जबरन श्रम रोकथाम अधिनियम को मंजूरी देने वाला बिल पारित कर दिया है। इसके तहत चीन के शिनजियांग से जबरन श्रम से बने सामानों को आर्थिक रूप से प्रतिबंधित किया गया है, अमेरिका को बेचा जाता है। अमेरिका की इस कदम से चीन को बड़े स्तर पर झटका लगने की उम्मीद है। वहीं उइगर मुस्लिमों पर अत्याचार को लेकर संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार कार्यालय भी जल्द अपनी रिपोर्ट का अंतिम रूप दे देगा। उन्होंने कहा कि शिनजियांग की प्रस्तावित यात्रा को लेकर चीनी अधिकारियों के साथ लंबे समय से जारी चर्चा में कोई ठोस प्रगति नहीं हुई है। शिनजियांग में उइगर मुस्लिमों से जबरन काम करवाया जाता है और इनकार करने पर यातनाएं दी जाती है, यहाँ तक कि उन्हें न्यूनतम मजदूरी से भी कम मजदूरी दी जाती है। उइगर मुस्लिम अल्पसंख्यक तुर्क जातीय समूह से ताल्लुक रखते हैं। ये मूल रूप से मध्य और पूर्व एशिया के निवासी है। इनकी भाषा तुर्की है। चीन में जिन 55 अल्पसंख्यक समुदायों को आधिकारिक पर मान्यता दी गई है, उइगर उनमें से ही एक है। वर्तमान में उइगर मुसलमानों की सबसे बड़ी आबादी चीन के शिनजियांग क्षेत्र में रहती है। दुनिया के सबसे बड़े रईस इलॉन मस्क की इलेक्ट्रिक कार कंपनी टेस्ला में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। कंपनी में एक के बाद एक लगातार यौन उत्पीड़न की शिकायतें सामने आ रही हैं। मंगलवार को भी कंपनी की छह महिला कर्मचारियों ने आरोप लगाया कि टेस्ला के कैलिफोर्निया प्लांट और दूसरी फैसिलिटीज में यौन उत्पीड़न का कल्चर है। इनमें महिला कर्मचारियों को गलत ढंग से छूना और शिकायत पड़ने पर बदला लेना शामिल है। उनका कहना है कि प्लांट के कर्मचारी पार्किंग लॉट में अक्सर ऐसी हरकतें करते रहते हैं। इन महिला कर्मचारियों ने कैलिफोर्निया के
एक कोर्ट में अलग-अलग मुकदमे दायर किए हैं। इनमें से पांच महिलाओं टेस्ला की फ्रीमोंट फैक्ट्री में काम करती है या कर चुकी है, जबकि एक महिला साउथ कैलिफोर्निया में कंपनी के सर्विस सेंटर से कर्मचारी रह चुकी है। इसकी आंच कंपनी के सीईओ इलॉन मस्क तक भी पहुंच गई है। एक महिला कर्मचारी ने आरोप लगाया कि उनके ट्वीट सेक्स और ड्रग्स से प्रेरित रहते हैं। बता दें कि दुनिया की सबसे मूल्यवान ऑटो कंपनी टेस्ला अपने Model S, Model 3, Model X और मॉडल वाई इलेक्ट्रिक वाहनों का उत्पादन फ्रेमोंट प्लांट में करती है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच आज अहम मीटिंग होने वाली है। दोनों नेताओं के बीच यह एक साल में दूसरी बैठक है। दोनों नेता वर्चुअल मीटिंग कर रहे हैं। गौरतलब है कि कुछ समय पहले अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन की ओर से बुलाई गई लोकतांत्रिक सम्मेलन में चीन और रूस को न्योता न मिलने से दोनों देश नाराज है। कई जानकारों की राय है कि इसी कारण चीन और रूस बैठक कर रहे हैं। दरअसल चीन और रूस की सोच कई मायनों से मिलती है, खासकर विदेश नीति को लेकर, मगर रूस और अमेरिका के संबंध अच्छे नहीं हैं। हाल में यूक्रेन को लेकर रूस के रुख पर अमेरिका सख्त हो गया है। अमेरिका ने साफ कर दिया है कि अगर रशिया यूक्रेन में किसी तरह की सैनिक कार्रवाई करता है तो उसे कड़े पाबंदियों से गुजरना होगा। इसको लेकर पुतिन और बाइडन के बीच दूरी और बढ़ गई है। दूसरी ओर चीन को भी अमेरिका की हिदायत मिली हुई है। इसी कारण भी रूस और चीन आपस में करीब आ रहे हैं। इस कारण भी पुतिन और जिनपिंग की मुलाकात पर यूरोप समेत अमेरिका के कान खड़े हो गए हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।